हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं हूं प्रणब और आप देख रहे हैं हमारा चैनल STUDY16। और STUDY16 पर आज हम आपके क्वेश्चन का आंसर देंगे जो आप लोगों ने अभी तक पूछे हैं। dr harisingh gour entrance exam पास में है और इससे पहले आप लोगों ने जो जो भी क्वेश्चन पूछे हैं कि सर minus marking होती है कि नहीं होती है, एंट्रेंस का पैटर्न क्या रहता है, तो उन सब के जवाब जानेंगे। सबसे पहला क्वेश्चन जो पूछा है वो आकाश तिवारी का है कि सर एंट्रेंस में मार्किंग किस प्रकार होती है। तो मैं आपको बता दूं, एंट्रेंस में 100 क्वेश्चन पूछे जाते हैं dr harisingh gour entrance exam में, मतलब 100 क्वेश्चन आएंगे और सभी क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव रहते हैं और एक क्वेश्चन 2 नंबर का होता है, तो minus marking नहीं होती है। दूसरा क्वेश्चन है कि सर क्या minus marking होती है? कोई minus marking नहीं होती है, एक क्वेश्चन 2 नंबर का रहता है, 100 क्वेश्चन आते हैं मतलब 200 मार्क्स, और उस पर जो आप स्कोर करते हैं आपका स्कोर दिखाई देता है। नेक्स्ट है सर पेपर कितनी लैंग्वेज में आता है, क्या इंग्लिश ऑप्ट करनी होती है या हिंदी? तो मैं आपको बता दूं पेपर अभी तक दोनों लैंग्वेज में आता है और इस बार भी दोनों लैंग्वेज में ही आएगा। तो जैसे आप हिंदी मीडियम में हैं या इंग्लिश मीडियम में, आपको पेपर दोनों लैंग्वेज में मिलेगा, हिंदी में भी और इंग्लिश में भी। तो एंट्रेंस में minus marking नहीं होती है, ये पहली बात है, आकाश तिवारी ने पूछा था। और दूसरे नंबर राजा परमार ने पूछा था कि पेपर सर कितनी लैंग्वेज में आता है, तो पेपर दोनों लैंग्वेज में आता है, एक क्वेश्चन और आपका 2 नंबर का होता है। तो मैं फिर से बता देता हूँ, इस एग्जाम में कोई minus marking नहीं होती है, 100 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आते हैं, मतलब आपको 4 विकल्प दिए जाएंगे। जैसे कोई क्वेश्चन पूछा जाता है कि हुमायूं के पिता का क्या नाम है, तो उसमें 4 ऑप्शन रहेंगे, हुमायूं के पिता के 4 ऑप्शन रहेंगे, बाबर भी रहेगा, अकबर भी रहेगा, जहांगीर भी रहेगा या एक और ऑप्शन रहेगा, कोई minus marking नहीं। और कितने, एक और क्वेश्चन है कि सर पेपर कितने घंटे का होता है, तो 2 घंटे का पेपर होता है, 100 क्वेश्चन आते हैं, एक क्वेश्चन 2 नंबर का, कोई minus marking नहीं होती है। नेक्स्ट है सर क्या पेपर कठिन आता है? ये आपके ऊपर डिपेंड है कि आप किस प्रकार से पढ़ाई करते हैं। अगर आपने अच्छी पढ़ाई की है, आपने तैयारी की है, आपने सिलेबस देखा है, आपने प्रीवियस ईयर पेपर देखे हैं, तो आपके लिए पेपर इजी ही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सर जीके किस प्रकार से पूछा जाता है। ये क्वेश्चन मुझे 10 से बारह, 12 स्टूडेंट्सों ने पूछा है कि sir dr harisingh gour entrance exam में जीके के क्वेश्चन किस प्रकार से पूछे जाते हैं। तो मैं आपको एक बात बता दूं, जीके और जीएस में काफ़ी डिफरेंस होता है। इसमें अब ज़्यादातर जनरल स्टडीज़ के क्वेश्चन पूछे जाने लगे हैं जिनमें करंट अफेयर्स शामिल होता है। जैसे कि पिछली बार एक क्वेश्चन पूछा गया था कि छब्बीस, 26 जनवरी 2019 को भारत की यात्रा पर कौन मुख्य अतिथि थे, मतलब गणतंत्र दिवस समारोह में कौन भा-, भारत में मुख्य अतिथि थे। तो इसका राइट आंसर था सिरिल रामाफोसा।
वो दक्षिण अफ्रीका के राष्ट्रपति थे। लेकिन जैसे इस बार 26 जनवरी को जो गणतंत्र दिवस होती है, गणतंत्र दिवस पर मुख्य अतिथि थे ब्राजील के राष्ट्रपति थे, शायद मैं आपको नाम बता रहा हूँ, ब्राजील के राष्ट्रपति थे, हाँ, जेयर बोलनसारो। तो इस प्रकार से क्वेश्चन आ जाता है, मतलब करंट अफेयर्स के एक साल के क्वेश्चन आ जाते हैं। अब यह आपके ऊपर है, आप उसे जीके में देखें या जीएस में, वो जीके में जनरली क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जैसे कि अब हिस्ट्री है तो उससे जनरली यही पूछा जाता है कि प्लासी का युद्ध कब हुआ, या बक्सर का युद्ध कब हुआ, या भारत छोड़ो आंदोलन कब हुआ, या करो या मरो का नारा किसने दिया, या माई एक्सपेरिमेंट विथ ट्रुथ किसकी आत्मकथा है। तो इस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। मैं आपके आगे सारे डाउट्स क्लियर करता हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आया है वो आया है यशपाल की तरफ से, और इन्होंने पूछा है कि सर Reasoning किस प्रकार पूछी जाती है और Reasoning की तैयारी कैसे की जाए। तो मैं आपको एक बात बता दूं, dr harisingh gour entrance exam में आप लोग सिलेबस देखिए, सभी एग्जामों में Reasoning नहीं पूछी जाती है, और जिन जिन एग्जामों में जो Reasoning पूछी जाती है, Reasoning काफ़ी ईजी पूछी जाती है। मैं आपको एक दो क्वेश्चन करवा चुका हूँ और प्रीवियस ईयर पेपर भी बता चुका हूँ। तो Reasoning जनरली ईजी पूछी जाती है, लेकिन जो Reasoning पूछे जाने का मकसद है वो ये है कि आप समय से उस पर कर पाएँ। Reasoning 80 to 90% students Reasoning के question dr harisingh gour entrance के सॉल्व कर लेते हैं, लेकिन उनका बहुत ज़्यादा टाइम चला जाता है। कोई कोई तो 2 से 5 मिनट तक लग जाता है उसी क्वेश्चन को सॉल्व करने में। इससे आपके ऑप्शन में आपके 80% चांस होते हैं कि आपका आंसर सही है, लेकिन आपका काफ़ी टाइम चला जाता है और आप दूसरे क्वेश्चनों पर टाइम नहीं दे पाते हैं। तो Reasoning इसीलिए पूछी जाती है कि आपका टाइम वेस्ट हो, और अगर आप Reasoning की प्रिपरेशन कर कर जाएंगे तो आपका टाइम काफ़ी बचेगा, क्योंकि आपको भी पता है कि Reasoning आप भी कर लेते हैं और कोई और भी कर लेगा, लेकिन वो टाइम लगाएगा। वही क्वेश्चन आप पाँच, आप 30 सेकंड में कर सकते हैं, उसी को अगर आप प्रिपरेशन कर कर नहीं जाएंगे तो आपको 5 मिनट लग सकते हैं। तो इसीलिए आप प्रीवियस ईयर के पेपर में देखें Reasoning किस प्रकार से आती है, और आप थोड़ी Reasoning की ट्रिक्स देख जाएं कुछ, जैसे ऑड नंबर की है या इवन नंबर की है, एडिशन वाली कुछ ट्रिक हैं, सब्ट्रैक्शन की कुछ ट्रिक, ट्रिक हैं, ये आप लोग देख लें। और आप ए बी सी डी जैसे याद कर लें। ए बी सी डी का मेरा मतलब ऐसा नहीं है कि आपको ए से जेड वैसी ही याद करनी है जैसी आपने फर्स्ट और सेकंड क्लास में याद की है। मेरा मतलब यह है कि आपको पता हो कि पी किस नंबर पर आता है, ए का अपोजिट जेड होता है, बी का अपोजिट वाई होता है, सी का अपोजिट एक्स होता है। ऐसा पी का अपोजिट क्या होता है, ई का अपोजिट जैसे भी होता है। तो आपके लिए क्वेश्चन Reasoning के किस प्रकार से पूछे जाएंगे वो मैं आपको बताता हूँ। जैसे कि सबसे पहले लिखा होगा A Z B Y C X, then लिखा होगा, फिर आप बताइए क्या आएगा, तो इसका डी डब्ल्यू आएगा। लेकिन आपको पता होना चाहिए कि अपोजिट कौन-कौन से होते हैं, तो थोड़ा आप अगर याद कर कर जाएंगे तो आपके लिए काफ़ी ईजी हो सकता है। नेक्स्ट है सर इंग्लिश में किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है कि इंग्लिश के किस प्रकार से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इंग्लिश के जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो हमारे दैनिक जीवन से रिलेटेड ही पूछे जाते हैं। बी एल एल बी में इंग्लिश पूछी जाती है और का मुझे अभी उतना क्लियर नहीं है। जैसे कि मैंने बी एल एल बी का देखा है तो इंग्लिश में एंटोनाइमस और साइनाइमस पूछे जाते हैं। जैसे कि एक्सपोर्ट है, एक्सपोर्ट का एंटोनिमस क्या है? हिंदी में इसका मतलब होता है विलोम शब्द। विलोम शब्द मैं इंग्लिश की बात कर रहा हूँ। एक्सपोर्ट मतलब होता है निर्यात और इम्पोर्ट मतलब होता है आयात। तो एक्सपोर्ट का एंटोनिमस क्या होगा या अपोजिट क्या होगा? तो एक्सपोर्ट का अपोजिट होगा इम्पोर्ट। तो इस प्रकार से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इसमें एंटोनिमस पूछे जाते हैं, साइनामस पूछे जाते हैं। साइनामस मतलब हिंदी में पर्यायवाची शब्द। और सबसे ज़्यादा पूछे जाते हैं वन वर्ड। जैसे कि वन वर्ड इसमें ऐसे पूछे जाते हैं कि जैसे खुद की कोई आत्मकथा लिखे या जीवनी लिखे उसे इंग्लिश में क्या कहते हैं, जैसे ऑटोबायोग्राफी कहते हैं। या इस प्रकार से जनरल जो आप जनरल जीवन में आप देखते हैं दैनिक जीवन में, वही जनरली क्वेश्चन इंग्लिश में पूछे जाते हैं। और इंग्लिश के लिए आप कोई भी बुक रेफर कर सकते हैं, कोई भी आप ग्रामर की बुक रेफर कर लीजिए। जनरली मैं तो यह कहूँगा कि आप सिक्स या सेवेंथ क्लास की बुक रेफर करें तो आपके लिए काफ़ी अच्छा हो सकता है। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है सर, हिंदी में किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अब बात करते हैं हिंदी की। हिंदी में संधि के क्वेश्चन ज़्यादातर पूछे जा रहे हैं। संधि के क्वेश्चन, समास के क्वेश्चन, जिन जिन को हिंदी आता है मैं उनकी बात कर रहा हूँ। तो हिंदी में संधि के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। पहले तो यही पूछा जाता था, इजी क्वेश्चन आते थे कि संधि के कितने प्रकार होते हैं। अब और थोड़ा टफ हो गया है तो थोड़ा संधि के पूछ लेते हैं कि इसमें कौन सी संधि है। इस प्रकार से क्वेश्चन आते हैं। नेक्स्ट, समास से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। समास से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। क्वेश्चन आता है समास कितने प्रकार के होते हैं या पंचवटी में कौन सा समास है, तो नवरत्न में कौन सा समास है, जैसे द्विगु समास है जिसमें प्रथम पद संख्यावाची होता है उस समास को क्या कहते हैं, जिसमें प्रथम प्रथम पद अव्यय होता है उस समास को क्या कहते हैं, या कौन से समास में दोनों पद प्रधान नहीं होते तीसरा पद प्रधान होता है। ये मैंने आपको क्वेश्चन बताए समास के, काफ़ी महत्वपूर्ण हैं और आप प्रीवियस ईयर में भी देख सकते हैं। नेक्स्ट है सर, राजनीति में या संविधान से रिलेटेड किस प्रकार से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। संविधान का जो वेटेज होता है, मैं बी एल एल बी और एल एल बी की बात करूं तो इसमें कुछ ज़्यादा ही क्वेश्चन आते हैं। जैसे कि फंडामेंटल राइट किस पार्ट में है, फंडामेंटल राइट किस देश से लिए गए, फंडामेंटल ड्यूटी किस पार्ट में है, फंडामेंटल ड्यूटी किस आर्टिकल में है, कितनी फंडामेंटल ड्यूटी है, इस प्रकार से जनरली क्वेश्चन पूछे जाते हैं। संविधान से क्वेश्चन जितने भी पूछे जाते हैं, हम लोगों ने 14 लेक्चर कवर किए हैं और इसमें हम लोगों ने संविधान को काफ़ी विस्तृत मतलब डिटेल में पढ़ा है, तो आप वो वीडियो जाकर देख सकते हैं। नेक्स्ट है सर, एंट्रेंस में सिलेक्शन कितने नंबर पर होगा। ये कोई क्लियर नहीं है भाई कि कितने नंबर पर आपका सिलेक्शन होगा। ये क्वेश्चन जिन्होंने भी पूछा है तो मैं आपको बता दूं, एंट्रेंस में कितने नंबर पर सिलेक्शन होगा ये मैं क्या कोई भी क्लियर नहीं पहले से कर सकता है। कारण यह है कि यह पेपर डिफिकल्टी लेवल पर डिपेंड करता है कि पेपर का डिफिकल्टी लेवल कितना है और स्टूडेंट्स कैसे आ रहे हैं। कई बार स्टूडेंट्स काफ़ी अच्छे आते हैं तो कुछ कई बार कट ऑफ बढ़ जाती है और कई बार कम रहने के भी चांसेस होते हैं। लेकिन कोई भी एंट्रेंस हो, आप यह कोशिश करिए कि आपके 100 से ज़्यादा मार्क्स आएँ। और मैं तो यह कहूँगा अगर आप B L L B, L L B वगैरह हैं तो 120 मार्क्स भी लाने की कोशिश करें, या आप बी एस सी में हैं या किसी में भी हैं तो काफ़ी मार्क्स लाएँ।
इसके बाद मैं आपके और क्वेश्चन क्लियर करता हूँ। सर क्या पेपर कठिन आता है? ये क्वेश्चन सबसे ज़्यादा एक, एक व्यक्ति ने पूछा है स्टूडेंट्स ने कि क्या पेपर कठिन आता है। मैं आपको एक बात बता दूं, अब आप लोग सोच रहे होंगे कि सर बोल रहे हैं कि पेपर कठिन नहीं आता, मैं ऐसा नहीं बोलूँगा। आपने अगर सिलेबस को देखा है, प्रीवियस ईयर के पेपर को देखा है, चार पाँच साल के पेपर सॉल्व किए हैं, और यह ज़रूरी ही नहीं है कि चार पाँच साल के पेपर ही सॉल्व कीजिए। मेरा मतलब यह है कि आप एनालाइज कीजिए। जैसे कि अगली बार पूछा गया कि फंडामेंटल राइट किस पार्ट में है, तो अब की बार आपको पढ़ना होगा फंडामेंटल राइट किस देश से लिए गए। तो आपको प्रीवियस ईयर पेपर को रटना नहीं है। कुछ लोग कर, कहते हैं, कुछ लोग करते हैं कि प्रीवियस ईयर के पेपर लिए और रटने बैठ गए, तो ऐसा नहीं आपको करना है। आपको एनालाइज करना है, क्योंकि अब आप ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में नहीं पढ़ रहे हैं और यह एक एंट्रेंस एग्जाम है, ना कि आपको इसमें पास होना है। ये पास होने वाला एग्जाम नहीं है जो अभी आप, आपने टेंथ ट्वेल्थ तक दिया है। अब आपका कॉम्पिटिशन दूसरे के साथ तो है, साथ ही साथ ही साथ खुद के साथ भी आपका कंपटीशन है कि आप अगर कुछ एक वीडियो देखेंगे या कुछ एक शब्द पढ़ेंगे तो आपके दो नंबर ज़्यादा आ सकते हैं, तो आपको यह बात ध्यान देनी है। नेक्स्ट है, सर आगे कट ऑफ बढ़ेगा या घटेगा? तो ये मैंने आपको पहले ही बता दी, पेपर के डिफिकल्टी लेवल पर डिपेंड करता है या करंट अफेयर्स के क्वेश्चन पर डिपेंड करता है, क्योंकि ज़्यादातर करंट अफेयर्स के क्वेश्चन आते हैं, बच्चों को पढ़ने में प्रॉब्लम होती है। नेक्स्ट है, अभी तक सर प्रिपरेशन नहीं की, क्या अब हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है। मैं तो यह कहूँगा जब जागो तभी सवेरा, आप अभी से लग जाइए तो भी अभी आप प्रिपरेशन कर सकते हैं। सर ट्रिक्स से कैसे क्लियर करें? तो मैं इसकी कोई आपके लिए पर्टिकुलर ट्रिक्स ट्रिक्स नहीं बता सकता हूँ। बाकी आप में मोटिवेशन होना चाहिए, अगर आप में मोटिवेशन है तो आप क्लियर कर सकते हैं। सर एंट्रेंस में क्वालिफाई के लिए सबसे बड़ी चीज़ क्या है? तो मैं तो यही कहूँगा, अगर आप मोटिवेटेड हैं, अगर आप B S C, B L L B, L L B, B A B Ed या कोई भी एंट्रेंस देने वाले हैं, सबसे पहले आप खुद से पूछिए आप वो एंट्रेंस क्यों दे रहे हैं। जैसे कि कोई एल एल बी कर रहा है तो आप खुद से सोचिए, किसी और के कहने पर नहीं कि मुझे वो वो कर रहा है एल एल बी तो मुझे भी एल एल बी करना है। जब तक आप ये सोचेंगे आपका एंट्रेंस में सिलेक्शन मुश्किल होगा। पहले आप ध्यान से दो मिनट बैठकर सोचिए कि आप क्यों एल एल बी करना चाहते हैं। आपको उसमें मास्टर, आप जो भी सब्जेक्ट करना चाहते हैं, जिस भी सब्जेक्ट का आप एंट्रेंस दे रहे हैं, सोचिए आपको वो तीन से पाँच साल तक पढ़ना पड़ सकता है। मतलब आपको अब ट्वेल्थ के बाद तीन से पाँच साल तक वो पढ़ना पड़ सकता है। और अभी तक आपने किसी और से फैसले लिए हैं, अब आपको खुद फैसला लेना है और एंट्रेंस देना है। जब आप मोटिवेटेड होंगे कि मुझे यह करना है, एल एल बी क्यों करना है, तो आप एंट्रेंस में क्वालिफाई जरूर होंगे। सबसे बड़ी चीज़ है मोटिवेशन। किस सिलेक्शन या किसी भी चीज़ में अगर सबसे ज़रूरी होता है तो वो मोटिवेशन होता है। अगर आपके पास मोटिवेटेड है, आप अगर खुद से मोटिवेटेड हो रहे हैं तो आपका एंट्रेंस सिलेक्शन होना कोई नहीं रोक सकता। दूसरी बात, सर किन किन से गाइडेंस ले सकते हैं? तो मैं आपको बताऊंगा, आप जो यूनिवर्सिटी में पहले पढ़ रहे हैं उनसे तो सिलेक्शन, उनसे तो आप गाइडेंस ले ही सकते हैं। साथ ही साथ मैं यह कहूँगा कि आप सबसे ज़्यादा उनसे गाइडेंस लें या उनसे विचार करें जिनका यूनिवर्सिटी में सिलेक्शन नहीं हुआ है। आप जानें उनका सिलेक्शन क्यों नहीं हुआ है, क्या कारण था, उनने क्या प्रीवियस ईयर के पेपर देखे थे, क्या उन्होंने सिलेबस नहीं देखा था, उनने कैसी पढ़ाई की थी, क्या उनने पढ़ाई नहीं की थी, क्या वो बिना पढ़ के ही एंट्रेंस देने चले गए थे। आप यह सब उनसे पूछिए कि क्यों सिलेक्शन नहीं हुआ और आप समझ पाएंगे। और मोटिवेटेड जरूर रहिए आप कि आपको जो भी आप सब्जेक्ट कर रहे हैं उसमें आपको मास्टर्स भी करना पड़ सकता है। और एक और बात, अगर आपका सिलेक्शन नहीं भी होता है तो कोई इसमें डिमोटिवेटेड होने की बात नहीं है, क्योंकि एक सिलेक्शन तो आपके होते ही रहेंगे और यह थोड़ी आपकी पढ़ाई रुकेगी, आप कहीं ना कहीं तो पढ़ेंगे ही। तो और क्वेश्चन मैं आपके बताता हूँ इसमें, sir selection cut off marks पर होता है। हाँ, सिलेक्शन बिल्कुल आपका जितने आपके नंबर आएंगे, फिर आपकी जो मेरिट लिस्ट या कट ऑफ आएगी नंबर की, उस हिसाब से आपका सिलेक्शन होता है। और मैं आपको कुछ बातें बताऊं जो आप लोगों ने पूछी हैं। तो हाँ, एक और क्वेश्चन है कि sir dr harisingh gour university में पढ़ाई किस लैंग्वेज में होती है? तो पढ़ाई दोनों लैंग्वेज में होती है, हिंदी और इंग्लिश में, लेकिन यह आप लोग भी अब उतनी हिंदी और इंग्लिश दोनों समझते हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। और अगर इंग्लिश में भी पढ़ाई होती है तो क्या प्रॉब्लम है, अब अपन सही कर सकते हैं ना। जनरली एक व्यक्ति को तीन लैंग्वेज तक आनी चाहिए, अपन लोग को दो लैंग्वेज आती हैं तो दो में पढ़ने में प्रॉब्लम क्यों है। आप अगर हिंदी मीडियम के हैं तो आप कोशिश करिए, आप इंग्लिश बिल्कुल सीख सकते हैं। इंग्लिश न्यूज़ चैनल देखिए, टेलीविज़न देखिए वगैरह, और न्यूज़पेपर पढ़ सकते हैं आप, या हिंदी में भी आप कर सकते हैं, तो इसमें कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है। हाँ, तो हम लोगों ने आपको क्या-क्या बता दिया है कि इसमें एक बार फिर से रिवीजन कर लेते हैं। कोई minus marking नहीं होती है, एक क्वेश्चन दो नंबर का आता है, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होते हैं, ओ एम आर सीट अभी तक भरनी पड़ती थी, इस बार क्या है वो आप चेक कर लीजिए। ट्रैक से कैसे क्लियर करें, ट्रैक कोई नहीं है और ट्रैक है तो आप खुद बना सकते हैं, वो है मोटिवेशन। आपको मोटिवेशन है कि मुझे सिलेक्शन होना है तो आप ज़रूर सिलेक्ट होंगे। क्या पेपर कठिन आता है, आप पढ़ाई कर दी करने लगिए, आपको पेपर ईजी लगने लगेगा। तो ये सब बातें हैं। आगे कट ऑफ बढ़ेगा या घटेगा तो ये कोई क्लियर नहीं है, ये बच्चों की प्रिपरेशन पर डिपेंड करता है, पेपर के पैटर्न पर डिपेंड करता है, पेपर कितने प्रकार से पूछा गया है, जी के किस प्रकार से पूछा जाता है। तो जी के यही पूछा जाता है जैसे कोई कोई किसी देश के प्रधानमंत्री बदले गए हैं, पूछा जाएगा इंग्लैंड के प्रधानमंत्री कौन हैं, तो बोरिस जॉनसन है शायद, या जो इस प्रकार से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री कौन है या ब्रिक्स क्या है, तो जो करंट अफेयर्स में जो चर्चा में रहता है थोड़ा वो देखें। जैसे कि भारत रत्न अभी किसी किसको दिया गया, खेल रत्न किसको दिया गया, तो इस प्रकार से जनरली क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जैसे कि इसरो का हेडक्वार्टर कहाँ है, अब ये हर कोई जानता है, इजी क्वेश्चन है, सामान्य। आप लोग देखते होंगे ये चंद्रयान टू लॉन्च हो रहे हैं या चंद्रयान टू लॉन्च हुआ है, तो थोड़ा इससे रिलेटेड क्वेश्चन कि रोवर का नाम क्या था, तो क्या ऑर्बिटर है, थोड़ा यह करंट अफेयर्स से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जो अभी तक आपने पढ़ा है वही आपको पढ़ना है, बस थोड़ा एनालाइज कर कर पढ़ना है। तो आपके मैंने इसमें ज़्यादातर क्वेश्चन देख लिए हैं और जो क्वेश्चन आपके रह गए हैं वो आप कमेंट करिए, किसी एक दिन और मिलेंगे। इससे पहले दोस्तों, अगर आपने प्रीवियस ईयर के पेपर नहीं देखे हैं और अगर आपने मेरी और वीडियो नहीं देखी तो आप dr harisingh gour university की प्लेलिस्ट है वो जाकर आप मेरी और वीडियो देख सकते हैं। और काफ़ी वीडियो हैं जिसमें प्रीवियस ईयर के पेपर हैं, हर दिन कुछ टेस्ट सीरीज होती हैं, तो वो भी आप देखिए। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। उससे पहले दोस्तों आप कर दीजिए चैनल को सब्सक्राइब और दबा दीजिए बेल आइकन। तो मिलते हैं कल नेक्स्ट वीडियो में। So thanks for watching the video, thank you. और अगर आपके कोई डाउट हो तो आप कमेंट कर सकते हैं।